आप लोगों के स्क्रीन पर क्वेश्चन दिख रहा होगा। तो क्वेश्चन इस प्रकार से है कि निम्न में से किस गवर्नर जनरल अथवा वायसराय की मृत्यु भारत में नहीं हुई थी। तो चार गवर्नर जनरल या फिर वायसराय के नाम दिए हुए हैं, उनमें से बताना है कि किसकी मृत्यु भारत में नहीं हुई थी। पहला दिया हुआ है कार्नवालिस, लॉर्ड कार्नवालिस, दूसरा दिया है लॉर्ड एल्गिन, तीसरा दिया हुआ है लॉर्ड एलनबरो, चौथा दिया हुआ है लॉर्ड मेयो। तो इन चारों में से तीन की मृत्यु हुई थी भारत में, लेकिन किसी एक की नहीं हुई थी। तो हम लोग एक एक करके सबको देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लॉर्ड कार्नवालिस की। कार्नवालिस, तो देखिएगा जो कार्नवालिस था इसने भारत में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को शुरू किया था ना सत्रह सौ तिरानवे में, उसके लिए इसको याद किया जाता है। कार्नवालिस, इसका जो कार्यकाल था सत्रह सौ छियासी में ये बंगाल का गवर्नर बन करके आता है सत्रह सौ छियासी में और तिरानवे तक रहता है। इसी बीच इसने स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को लागू किया। इसके बाद ये वापस चला जाता है, लेकिन इसने अपने कार्यकाल में जो सफलता प्राप्त की थी उसको देखते हुए इसको पुनः एक बार बंगाल का गवर्नर जनरल नियुक्त करके भेजा जाता है। कब? 1805 में, लॉर्ड वेलेजली के बाद 1805 में इसको भेजा जाता है भारत में, सॉरी बंगाल का गवर्नर जनरल बना करके, लेकिन इसकी जो है आकस्मिक मृत्यु हो जाती है। कहां पर? उत्तर प्रदेश में एक स्थान है गाजीपुर, गाजीपुर ये उत्तर प्रदेश में है एक स्थान, तो वहीं पर इसकी मृत्यु हो जाती है। सन 1805 में इसको बुखार आ गया था तो बच नहीं पाया। इसका जो मकबरा है वहीं गाजीपुर में स्थित है, जिसका भारतीय पुरातत्व विभाग उसका देखरेख करता है। तो यहां पर कार्नवालिस की मृत्यु भारत में हुई थी। इसके बाद दूसरे नंबर में दिया हुआ है लॉर्ड एल्गिन। लॉर्ड एल्गिन, तो देखिएगा जो एल्गिन है ये वायसराय था, भारत का वायसराय, क्योंकि ये प्रश्न में बोल रहा है ना गवर्नर जनरल अथवा वायसराय। अब गवर्नर जनरल कहाँ का, भारत या बंगाल, ऐसा तो बोला नहीं है। तो हम लोग जो है सत्रह सौ सत्रह सौ तिहत्तर से लेके चलेंगे, बंगाल का गवर्नर जनरल, भारत का गवर्नर जनरल, भारत का वायसराय। तो लॉर्ड एल्गिन ये जो है भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग के बाद, अर्थात अठारह सौ बासठ में ये जो है भारत का वायसराय बनता है। कब? अठारह सौ बासठ में। इसका कार्यकाल कुछ ही समय का था, अठारह तक। क्या हुआ था, पंजाब में इसकी मृत्यु हो गई थी अठारह में। कहां पर? पंजाब में इसकी मृत्यु हो गई। कहां? पंजाब में अठारह में। उसके बाद देखिएगा लॉर्ड मेयो, लॉर्ड मेयो, सबके नाम के आगे लॉर्ड लगाइएगा। तो लॉर्ड मेयो जो है ये अठारह से 1872 तक भारत के वायसराय थे। लॉर्ड मेयो के समय में भी काफी कुछ अच्छा चीजें हुआ, जैसे कि प्रायोगिक जनगणना भारत में हुई। तो लॉर्ड मेयो जो है काफी घूमने फिरने का काफी शौकीन था, ये काफी मतलब घूमता फिरता था। तो ये जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जो कि उस समय अंग्रेजों के अधिकार में था और अभी हमारे भारत का ही एक अंग है। तो जो लॉर्ड मेयो है वो अंडमान निकोबार की यात्रा पर गया हुआ था, वहां के जो पर्वत वगैरह वो देखना चाहता था, घूमना चाहता था वहां। और ये पहला गवर्नर जनरल या फिर पहला वायसराय था जो कि वहां गया था अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और इस समय ना मतलब 1872 की स्थिति में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अंग्रेज क्या करते थे, खूंखार कैदियों को वहां पर ले जाकर के सजा दिया करते थे, जिनको भी आ, आजीवन कारावास की सजा होती थी उनको जो है वहां ले जाके छोड़ दिया जाता था। इसको बोला जाता था सजा ए काला पानी, सजा ए काला पानी। तो वहां पर जो है शुरू किया गया था। अच्छा, ये कब से अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कैदियों को रखा जा रहा था? तो अठारह से, ध्यान रखना, अठारह से कैदियों को रखा जा रहा था। और कहते हैं अठारह की स्थिति में वहां लगभग 8000 जनसंख्या थी, वहां के ट्राइबल लोगों को छोड़ दिया जाए तो जो बाहर से गए थे 8000, उनमें से 7000 तो कैदी ही थे, मतलब बहुत सारे कैदी थे। तो क्या होता है, ये वहां भ्रमण करने गए हुए थे किसी पर्वत, माउंट हैरियट, एक पर्वत है ना अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, माउंट हैरियट, तो उस पर्वत में ये घूमने गए थे। वहां पर घूम के जब ये वापस आ रहे होते हैं अपना नाव वगैरह में चढ़ करके, तो एक अपराधी शेर अली, एक अपराधी था जो कि पठान था, अफगानी बोल सकते हैं, शेर अली, ये भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत, जो आज पाकिस्तान का है ना, पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत के नाम से जाना जाता है, वहां का ये निवासी था शेर अली। इसको हत्या के अपराध के लिए इसको फांसी की सजा दी गई थी, लेकिन इसके फांसी की सजा को बदल करके आजीवन कारावास की सजा कर दी गई थी। मतलब इसने अपने किसी रिश्तेदार की हत्या की थी तो उस गुनाह के लिए इसको जो है मृत्यु दंड दिया गया था, लेकिन बाद में फिर उसके मृत्यु दंड को आजीवन कारावास में बदल दिया गया और इसको कहां लाके पटक दिया गया, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, मतलब कि सजाए काला पानी। कहते हैं ये जो शेर अली था ना, ये पंजाब में घुड़सवार सेना का हिस्सा था, मतलब सैनिक था पहले। तो ये जो है इसको अठारह में इसको सजा सुनाया गया था। कहते हैं इसको जब सजा सुनाया गया तो इसने एक मन बना लिया था कि मैं जो हूं किसी भी उच्च अंग्रेज अधिकारी की हत्या करूंगा, मतलब छोटे मोटे नहीं, किसी बड़े वाले अंग्रेज अधिकारी की हत्या करूंगा। इसने अठारह अठारह में ऐसा प्रण ले रखा था, अपने ही अंदर अंदर कसम खा लिया था। तो जैसे ही इसको पता चलता है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कि जो लॉर्ड मेयो, जो कि भारत का वायसराय है, सबसे शीर्षस्थ अधिकारी, वो आ रहा है, तो ये जो है किसी तरह से अपने कोठरी से बाहर निकल जाता है और अपना जो छुरा है उसको तैयार करता है और पता लगाता है कि कहाँ है। और उस समय वहां पर उतना ज़्यादा सिक्योरिटी थी नहीं, जैसे कि मैंने बताया कैदी सात हजार और बाकी कुछ थोड़े से वहां सैनिक थे, क्योंकि देखिए वहां ये था कि अगर वहां किसी को ले जाके छोड़ दिया गया है तो वहां उसका जीना मुश्किल होगा और वो वहां से भाग करके जाएगा कहां, चारों तरफ पानी ही पानी, तैर के भी नहीं जा सकता, तो बड़ा दिक्कत था। तो वहां मतलब उतना ज्यादा सिक्योरिटी था नहीं। तो शेर अली जो है ये किसी तरह से अपना कोठरी जो भी इसको जहां रखा गया था वहां से ये बाहर निकल जाता है और देखता है कि मेयो कहां पर है और उसको मिल भी जाता है। और रात जब शाम होता है ना, सूरज ढल जाता है, तो उस समय मौका पा करके जब ये अपने नाव में बैठ रहा होता है, इसको अपने बड़े वाले नाव में जाना था, आ, मतलब ये मेयो, तो उसी समय शेर अली जो है मौका देख करके निकलता है, एकदम बिल्कुल चीते के समान फुर्ती से अटैक करता है पीठ से, पीछे की तरफ से, और उसको जो है छुरा मारना शुरू कर देता है और वो फिर वहीं घायल हो जाता है। बाद में इसको पकड़ लिया जाता है तुरंत, क्योंकि आसपास जो है उसके सैनिक वैनिक रहे होंगे सुरक्षा गार्ड, तो शेर अली को पकड़ लिया जाता है। बाद में फिर मेयो को जो है उसके जो बड़ा वाला जहाज है वहां ले जाया जाता है, उसके कैबिन में ले जाया जाता है जहां उसकी मृत्यु हो जाती है। तो ये मर जाता है, शेर अली ने इसको मारा था, बाद में इसको मृत्युदंड दे दिया जाता है। तो वो मेयो की यहाँ हत्या हुई थी, तो भाई हत्या भी तो मृत्यु ही है ना, लेकिन मेयो को आपको स्पेशल याद रखना है क्योंकि जो एकमात्र गवर्नर जनरल या वायसराय जिसकी हत्या हुई थी वो मेयो था, और ये तीन लोग जिनकी मृत्यु हुई थी। और जो लॉर्ड एलनबरो है उसकी अगर मैं बात करूं तो ये सकुशल अपने देश चला गया था एलनबरो। ये जो है एलनबरो 1842 से 44 तक भारत का गवर्नर जनरल था। इसी के समय में ना सिंध का भारत में विलय हुआ, ब्रिटिश भारत में, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में सिंध का विलय हुआ लॉर्ड एलनबरो के समय में। इसके अलावा जो लॉर्ड एलनबरो था इसने जो है भारत से दास प्रथा जैसी कुप्रथा के विरुद्ध कानून भी बनाया था। तो ये चीजें आप लोग ध्यान रखिएगा, इन तीनों की भारत में मृत्यु हुई थी और ये वाला तो हत्या हुआ था इसका।